अज मैं आप लोगों के लिए जो रीडिंग करने वाली हूँ पास लाइफ के ऊपर रीडिंग करने वाली हूँ यह टॉपिक मुझे मिला है मेरे सुल्सक्राइबर की तरफ से वो जाना चाहते हैं पास लाइफ के बारे बर तो अगर इस तरह का सवाल आपका भी है आप जानना चाहते हैं अगर आपको ऐसा मैसूस होता है कि जिससे भी आप प्यार करते हैं उनके साथ आपका पिछले जन्मों का कोई रिष्टा है तो आज की वीडियो आपके लिए होने वाल है क्योंकि आज की इस वीडियो में रवील होने वाला है आपका पिछला जन्म आपको इन कार्स की उपर अपना ध्धान देना है हम रूम से भी चद करेंगे आप लोगों के लिए जो भी मैसेज आएंगी रूम हमको क्या मैसेज देते हैं ठीक है और साथ मैं आपके लिए और एकल कार्स टैरो कार्स से भी देखूंगी लास्ट में हम एंजल गाइडेंस देखेंगे आप लोगों के लिए इस जन्नम के लिए क्या गाइड़न्स है आपको बताने वाली हूँ आज की इस वीडियो में कि आप इछले जन्नम में कौन थे और आपकी लाव स्टोरी क्या थी आपको प्रमात्मा का नाम देना है जिस भी शक्ती के उपर आपको भरोसा है अगर सचे दिल से दुआ करके आप मेरी ये वीडियो देखेंगे तो यकीन मानिए ये वीडियो आपको जो भी रीडिंग कर रहे हैं इस वीडियो में आपको रेजनेट होगी तो चलिए अब हम रीडिंग स्टार्ट करते हैं आप लोगों के लिए आपको जिस भी बारे में जानना है अपने और अपने पार्टनर के पिछले जन्मों के बारे में जानना है कि आप क्या थी और आपकी लग स्टोरी क्या थी यह सारी मैसेज आपको मेरी इस वीडियो की धुरू मिलने वाले हैं जब तक कि मैं आपके लिए कार्ट शॉफल कर रही हूँ अप अपना नाम दोहराते रहें अपने पार्टनर का नाम दोहराते रहें इस वीडियो में आपको बताने वाले हूँ आपका पिछला जन्म आपके इस जन्म के बारे में बताऊंगी ताकि आपको समझ में आए यह वीडियो आपके लिए है भी या नहीं अगर रेजनेट हो तो लाइक करना ना भूले पोस्टिव एनरची के लिए आप मेरी इस वी वीडियो आपको टाइन टू टाइम मिलते रहे हैं यहां पर सबसे वहला कार्ड हमारे पास आर रहा है सेवन आप मोंस यहां पर दास्टार ब्रह्मा का गार्ड है आपके लिए सबसे पहले मैं इसी साल का जवाब दूँगी क्या पिछले जन्मों में क्या थे और यहां पर हमारे पास एस उपेंटिकल का काड़ है दा है रूप एंट दूल का देखें यहां पर यह दिख रहा है कि आप जो भी है चाहें आप एक महिला हैं चाहें आप एक पूर्ष हैं आपने तपस्या बहुत की है आपने बहुत ही जादा तपस्या की है मादुरुगा की तपस्या की हो ऐसा भी यहां पर पॉसिबल है आप मुझी एक प्रिस्ट की तरह लग रहे हैं पिछले जन्मों में आप एक प्रिस्ट थे जो बहुत ही पिछले जनम से जो गोड गिफट आपको मिला है जो शक्यां आपको मीली है वो आज भी आपके अंदर है और उन शक्तियों की वज़ा से ही आप अपनी लाइफ की प्रॉब्लम को सोल कर पाते होंगे आज भी आप लोगों की मदद कर पाते होंगे आप एक मिस्टियिस मुझे ऐसा दिखता है कि कुछ न कुछ रहस्य में चीजों की जानकारी आपको है इस जाना में वो इस वज़े से ही है क्योंकि आपने पिछले जन्मों में वो शक्तियां हासिल कर ली है कुछ शक्तियों के बारे में आपको नहीं बता है लेकिन पिछले जन्मों में वो शक्तियां आपके पास थी आप एक दिव्या शक्तियों के मालिक रहे हैं हीलिंग में थे आप, हीलिंग इंदसेज कि कोई ऐसी शक्ति थी कि जो दूसरों के दुख दर्द को दूर कर देती थी यह शक्ति आज भी आपके पास होगी आप जानते हैं या नहीं जानते हैं यह बात अलग है लेकिन आज भी यह शक्तियां आपके पास है जिसकी मदद से आप दूसरों की मदद कर सकते हैं दूसरों को हेल कर सकते हैं यहां पर एसो पैंटिकल के एनरजी जो मुझे दिखरी है यह पास लाइफ की आपकी इमेज मेरे सामने प्रेजन्ट हो रही है ऐसी ही इमेज आपकी रही है लोग दूर दूर से आपके पास आते थे आपको अपनी परिशानियां बताते थे और आप उनकी उनस प्रोब्लम को ठीक कर दिया करते थे अपनी शक्तियों से इस वज़े से ही लोग आपको दीवी दीवी का रूप समझते थे आप भाले ही पोश हो लेकिन दिखे कुछ भी हो सकता है क्योंकि यह मेरी रेडिंग जेन्डर स्पेसिफिक नहीं है मेल फिमेल दोनों के लिए है आज भी आपको कही न कहीं ऐसी चीज़े अपने तरफ अट्रेक्ट करते होंगे आज भी आपको लगता होगा कि आपको साधना करनी है आपको दीवी मा की साधना करने है, चाहे आप काली मा की साधना करें ऐसा मुझे ज़ादा नज़रा रहा है, एक दीवी की आप पूजा करते हुए, मुझे ज़ादा दिख रही है और ये चीज़ें आपको इस जन्म में भी एट्रेक्ट करती है आपका मन करता है कहीं पे जाके साधना करने का वो इस वज़े से ही होता है क्योंकि पिछले जन्मों का असर आज भी आपकी प्रेजेंट लाइफ में है आज भी आप लोगों को खाली हाथ नहीं जाने देते होंगे आज भी आप लोगों की मादद करते होंगे आप ऐसे थे पिछले जन्म में बट मुझे जो दिख रहा है यहाँ पे seven of wand के energy है यह दिख रहा है कि अभी आपको अपनी power का पूरी तरह से पता नहीं चल पाया है अभी भी आपको अपनी पूरी शक्ती का पता नहीं है अभी आपको साधना करने की जरूरत है इस जन्म में भी ताकि आपको सब कुछ याद आ सके अभी भी आप समझनी ही पाते हैं आपके साथ कुछ न कुछ अजीब घटनाय आज भी होती होंगी जिसकी वज़ाय आपको नहीं पता कि आपके साथ ऐसा क्यों होता है आप औरों से अलग हो दूसरों से अलग तरह से सोचते हो आप रहसे में चीजों की तरफ जादा ध्यान देने की कोशिश करते हो आप दूसरी डिमेंशनस के बारे में जानने की आपके अंदर इच्छा होती है दूसरी दुनिया के बारे में जानने की आपके अंदर इच्छा हैं रहती है काफी स्टडी करते होंगे क्योंकि आपको बेचैन करती हैं ये सारी चीज़े कभी कभी आपके मन में ये सवाल भी आता है कि आप पिछले जनम में क्या थे इस वज़े से हैं आज आप मेरी इस वीडियो पे पहुंचे हैं ताकि ये देव्य शक्ति आपके मदद कर पाएं आप अपने बारे में जान पाएं आपको याद आ पाएं क्या पिछले जनम में कहां थे अगर आप साधना करते रहेंगे तो ये चीज़ें आप खुद भी जान पाएंगे हो सकता है आप जान भी चुके हो मेरी इस वीडियो तक पोछते हैं आपको पहले से ही पता हो अपने बारे में ये सब और मेरी वीडियो आप सिर्फ कंफर्मिशन ही समझें कि आपको जो मैसूस होता है वो बिल्कुर सही है आपको देवी की साधना करने चाहिए आपको अपनी पावर में दोबारा से आना चाहिए या पिछले जन्मों का मुझे दिख रहा है रूम से भी चक करते हैं आपके लिए क्या है मैसिच उसके बाद आपकी लव स्टोरी के बारे में भी बताऊंगी आपका जो लव पार्टनर हैं जिनसे भी आप प्यार करते है कि आपके साथ भी आपका पिछले जन्म का रिष्टा है या नहीं येस पास लाइफ यहां पर भी है और बलकुल आपके पास बहुत जादा ग्यान है उनको रूम से भी से मेसेज़ मिले हैं जो कि इस कार्ट में मुझे मिले हैं आप काफी पावरफुल हो आपको ये सब चीज़ी याद आएंगी बहुत ही जल्दी अगर आपको ओरड़ी याद आ चुका है तो दीखें आप समझ पा रहे होंगे मेरी ये वीडियो के बारे में मैं आपको क्या समझाना चाहते हूं अगर याद नहीं है तो आने वाले टाइम पे आपको जरूर ये सब चीज़ें याद आएंगी और आप ये समझे कि आज आप दुबारा जन्नम लिया है ताकि आप लोगों का कल्यान कर सको लोगों के आप मदद कर सको ये मुझे दिख रहा है आपके अंदर जो इस जन्नम से पिछले जन्नम से इस जन्नम में आपा हैं आपका उदेश्य सिफ लोगों का कल्यान करना है लोगों की मदद करना है लोगों को सही रस्ते पे ले के आना है और जिस भी परसंग के बारे में आप सोच रहे हैं ये आपके पिछले जन्मों के ही पार्टनर है, आपके इनके साथ मैरीज रही हो, ये भी पॉसिबल है, यहाँ पे गेबुरियन हमको यही साइन दे रहा है, कि आज की ये जो रीडिंग है, ऐसे ही आप इस वीडियो तक नहीं पहुचे हैं, इसकी वज़य इंपोर्टन्ट ज इसमें ये हुआ कि आप एक दिव्य शक्तियों के जानकार आप रहे हैं, दूसरा आप जिस भी पार्टन के बारे में सोचके आप मेरी ये वीडियो देख रहे हैं, उनके साथ आपका पिछला जन्म रहा है, अब देखते हैं आपकी लग स्टोरी, और आपका कर्मा भी चेक करेंगे, त्री ओफ का, एसस वो और यहां पर पेजो स्वोर्ट्स, अधा हर्मिट के इनर्जी है, अगें मैसिस तो यही है कि आपका फिस पिचल थे, पास लाइफ में भी, दूसरों से, युनिवर्स से आप एनर्जी लेते थे, दूसरों को आप गाइडेंस देते थे, ठीक है, सीम वही मैसेज निकले है, काफी पुरानी सोल है आपकी, काफी पुरानी, लोगों के साथ, मिस आपके आसपास ऐसा दिख रहा है, कि लोग, आप से मिलना जाते थे, आप से दोस्ती करना जाते थे, उनको आपके साथ बहुत अच्छा लगता था, काफी काइंड और नेचरिंग किसम का मुझे आपका नेचर लगता है, पास लाइफ में, जादा एनर्जी जो है, वो फिमल एनर्जी किया है, एक फिमल की एनर्जी ही और जिस पार्टनर से आप मिले थे, यह मुझे ऐसा मैसूस होता है, कि ऐसा तो नहीं है, कि इनके साथ कोई दिव्यो शक्तिया थी, वट यह अच्छे घर से मुझे दिख रहे हैं, जैसे राजकुमार होते हैं, आप जिस से प्यार करते थे, वो राजकुमार थे, जिनको आ पर दिख रहा है, पास लाइफ में, आपके आगुमेंट्स जादा होते होंगे, ओपजिट अट्रैक्ट होता है, वैसा ही मुझे कुछ नजर आ रहा है, कि यह बिल्कुल आप से अलग थे, और आप अलग थे, आप स्पीचल नॉलिज जादा रखते थे, बट आपके जो प परसन के साथ आज भी डील कर रहे हैं, यह ऐसा भी है, कि आप आज भी स्पीचल चीजों की तरफ जादा ध्यान देते होंगे, लेकिन आपके पार्टनर नहीं ध्यान देते होंगे, और वो जिद्धी और हटी किसम के परसनों के, यह नेचर पिछले जुनमों में भी मुझ पारे हैं, ब्लॉकेजेस उनकी हैं, पासलाइज से ही ब्लॉकेजेस हैं, उनको भी अपनी ब्लॉकेजेस क्लियर करनी पड़ेंगी, तब जाके वो आपके बराबर खड़े हो पाएंगे, अब आप यहां हों और आपके पार्टनर बहुत नीची हैं इस मामले में, आपकी ल आपके इस जन्नम में भी आप मिले हैं, और एक से जादा पार्टनर है आपकी लाइफ में, ऐसा मुझे दिख रहा है, मुझे दो लोग नजर आ रहे हैं आपके लाइफ में, आपके लाइफ में, आपकी तरफ बहुत जादा आती जारी हैं आपके पिसले जन्नम की लव आपकी तरफ बहुत जादा लोग अट्रैक्ट थे, बहुत जादा लोगों को आपसे जादा प्यार था, तो वो लोग आज भी इस जन्नम में आपको मिल चुके हो, एक से जादा परसिनल्टी मुझे यहां पे नजर आ रही है, पिछले जन्नमों में जिनको आपसे प्यार और आप उनको इस जन्नम में भी मिल चुके हैं, ऐसा मुझे यहां पर महसूस हो रहा है, कुछ आपकी एज के बराबर हैं, कुछ ऐसा भी नजर आता है कि आप जिसकी तरफ अट्रैक्ट हुए हैं, मतलब जो दूसरी भी आपकी तरफ अट्रैक्ट हुए हो, एज गया पर इसा मुझे यहां पर दिख रहा है, येस, बहुत से लोग आपकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं, आज भी, ऐसा मुझे दिखता है कि आप आप से बहुत लोग प्यार करते थे पिशली जनल में, अधा एंपरर शीवा, आज भी आप इस बूल बुलाईया में, आपको कुछ नहीं समझ में आता है, मुझे ऐसा भी दिख रहा है, आप अल्रड़ी मैरीड हो किसी पार्कर्स के साथ, ये भी आपके पिछले जन्मों से ही है, और जिन से आपको प्यार है, मुझे वो भी नजर आ रहे हैं, लेकिन के लावा एक और मुझे पस्नेल्टी यहां पर नजर आए है, जो आपकी तरफ काफी अट्रक्टर है, और इनका भी रिलेशन आपके साथ पास लाइफ से है, ऐसा दिख रहा है कि अगर आप थार्ड पार्टी से डील कर रहे हैं इस जन्म में, वो आपकी पास लाइफ में रही हो, जो मुझे से पहले इंट्यूशन हो रहा है, आज आप दोनों के बीच में कोई और है, आपकी शादी किसी और से हुई है, आपके पार्टनर की शादी किसी और से हो चुकी है, जो पार्टनर है, वो आपके गार में पार्टनर है, और पास लाइफ से रिलेशन रहा है इनका यह सब आपके पास लव स्टोरी का ही हिस्सा है यहां पर मुझे काफी सिद्धियां हासिल हुई हुई नजर आ रहे हैं आप आज बहुत बैलेंस करने की कोशिश कर रहे हैं अपने आपको समझाने की कोशिश करते हैं और अभी मैं यह बोलूं की डिले है अप कुछ आपको अभी डिसाइडने कर पा रहे हैं कि आपको अकेलापन ही मैसूस हो रहा है और यही अकेलापन आपको अध्यात्म की तरफ आगे बढ़ा रहा है यह सब चीजे आपको अध्यात्म की तरफ आगे बढ़ रहे हैं ताकि जो शक्तियां आपको मिली हैं उन्स शक्तियों का आप सही से यूज करके लोगों की भलाई के काम करें यह सब चीजे मुझे नजर आ रही हैं आप लोगों के लिए यह थर्ट पार्टी कौन है यह चक करना है मुझे थर्ट पार्टी थर्ट पार्टी तो आपको अलब करना चाहती है थर्ट पार्टी की वज़ा से आप पिछले जन्म में काफी सफर किये हैं यह थर्ट पार्टी इस जन्म में आप से दूर होगी यह थर्ड पार्टी जनम में आप से दूरोगी वक्त लगेगा slow process चल रहा है बहुत time लगेगा आज भी यह थर्ड पार्टी आप दोनों के बीच में है और कफी strong है कर्मा से भी दिखते हैं इससे मुझे क्या message आ रहे ताकि हमारी reading में और clarity मिले अचानक से मुझे एक message आया है कि आपके person को भी एहसास होता है past life एहसास होता है इन सब आतों में भरुसा करते हैं yes सपन में आपको कभी ऐसा दिख रहा हूँ ऐसा कोई vision दिखाई दिया हूँ ऐसा possible है अभी आप in decision मुझे नजर आ रही है जो energy वह यही है struggle बोट है आपकी life में करो या मरो ऐसी situation में आप हैं ना तो आपी इस रिश्टे को छोड़ पा रहे हो ना रख पा रहे हो यह struggle है इस रिश्टे में जिसके बारे में भी आप सूच रहे हैं love story at present बहुती ज़्यादा obsessed energy मुझे यहाँ पे मैसूस हो रही है करो या मरो वाले energy है यह आपके लिए ही ना हो यह आपके partner की energy मुझे ज़्यादा मैसूस हो रही है कि आपके partner बिल्कुल भी आप से दूर होके नहीं रह पाएंगे बट अभी आप दोनों एक कैसे होंगे यह clarity आप दोनों मैसी किसी को भी नहीं है एक तरह से आपको यही लगता है कि यह चीज़े ना मुमगीन है जिससे आप प्यार करते हैं उनसे आप कभी मिल नहीं सकते ऐसा आप सूचते हैं और यह चीज़ आपके person के लिए करना मुझे awakening तो feel हो रहा है यह अवेकनिंग में है यह person काफी चीज़े मैसूस हो रही है दिल से मैसूस कर रहे हैं वो अपने आपको बदलने की भी कोशिश कर रहे हैं और इस रिष्टे पे काम करने की भी कोशिश कर रहे हैं कर्मा कार्ट से भी मैसेज आया है आपको अपनी psychic power की उपर trust करना है ठीक है और ज्यादा knowledge बढ़ानी है यह आपके लिए guidance आ रहे है sexuality में आप जितना आगे जाएंगे उतना ही आप इन सब चीज़े से बाहर आप आएंगे आप मौश की तरफ आगे बढ़ सकते हैं अगर आप से चल्ट की तरफ आ रहे हैं अच्छे कर्म करेंगे तो आपके जो बुरे कर्म है जिसकी वज़े से आब आप आप जन्नम ले रहे हैं वह cycle end होगा अब देखते हैं आपकी love story के लिए अगर उन्स के मैसे देखें गुड़िस यहां पे जो मेनिंग आ रहा है सबसे पहले मुझे यह इंट्यूशित हुआ है गुड़िस के इनर्जी तो यहां पे है आप हैं गुड़िस बट भूल रहे हैं आप अपने आपको underestimate करते हैं और यह करना आपके लिए नहीं सही ठीक है जो भी लोस हुआ है उसे आप परिशान हो रहे हैं बढ़ परिशान होने की ज़रूरत अब नहीं है आपको और बदलते रहना है और financial related जो भी आपके मन में सवाल चलते हैं वो बहुती जल्दी ठीक होंगे आप निश्यन तो रहें लेकिन हाँ आपको अपनी wisdom को और गेन करना है spiritual knowledge और और ज़्यादा आप education की ज़रूरत है spiritual education ठीक है आप books पड़ें इससे आपको और ज़्यादा चीजी अपने बारे में पता चलेगी जितना आप meditation करेंगे उतना आप अपने बारे में जान पाएंगे यहाँ पर meditation की वी guidance आ रही है लेकिन अभी जो circle में आप हैं दोनों partners थोड़ा सा struggle है यहाँ पे struggle की energy आई है आप दोनों को struggle मैसूस करना होगा लेकिन feel आप दोनों को ही होता है यह जो connection है काफी intense connection है आप दोनों इक दूसरे को भूल पाओ ऐसा possible नहीं है एंजल आपको ऐसी situation में क्या कहना चाहते हैं देखते हैं एंजल guidance क्या है आपके लिए आपके लिए एंजल guidance क्या है विदिन गानेक्स्ट फ्यू वीक्स कुछ अच्छा होने वाला है आप दोनों के relationship में सक्सेस मिलेगी अगर आप अपने career को लेके यह जन्नी को लेके परिशान है कि आप successfully handle कर पाएंगे यह नहीं पार होगी यह जन्नी की नहीं यह बिल्कुल होगी ज्यादा worry करने की ज़रूरत नहीं अगर आपने कोई स्वाल किया था तो उसका अंसर है नौ और क्या guidance आपको मिल रही है don't need to worry आपको अपनी journey surrender कर देनी है angels को handle करने दो और जिनों ने भी आपके साथ गलत किया है आप उनको माफ कर दो forgiveness सीखिए आपको अभी forgiveness सीखने की जरूरत है आप जल्दी लोगों को मातनी कर पाते हो और अपने आपको ही तकलीफ देते हो तो इस energy से आपको बाहर आना चाहिए meditation आपको करना चाहिए meditation आपके लिए अच्छा है तब आपको शांती मिलेगी आपको आपकी सारे सवालों के जवाब time to time मिलते रहेंगे आज की reading तो guys आप लोगों के लिए है यह जिसको भी resonate हो मैं चाहती हूँ कि आप मुझे comment करके जरूर बताए और इस वीडियो को like करना ना भूले मिलती हूँ मैं आपको अपने next वीडियो पर तब तक के लिए bye bye take care